Welcome to the channel Gyapan Academy. अब आपका इंतजार हुआ खत्म, क्योंकि इस बार हम लेकर के आए हैं मल्टीपल चॉइस का तांडव, यानी कि लेसन वन से लेकर के सेवन तक चैप्टर वाइज पूरे वन से लेकर के सेवन तक का मल्टीपल चॉइस का निचोड़। और इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
तो पहला क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से और गौर से इस सब क्वेश्चन को डीपली देखते चलिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जिंदा है तो जो ये कविता है, कविता में जीवन के, जीवन का कौन सा दृश्य दिखाया गया है? तो यहाँ देखिए गहरे जीवन की राग की उत्साह, तो ये दोनों दिखाया गया है, जीवन के राग के भी बारे में कि आपका जीवन कैसा होना चाहिए, और अंदर से ये मोटिवेशन यानी उत्साह डालता है हमारे अंदर, यानी इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो जिंदा है तो इस जीवन राग में अतीत के डैश के पलों को भूलने की बात की गई है। आप बताइए अपने ज़िंदगी में कौन से पलों को आप भूलना चाहेंगे? दुखदाई पलों को जाहिर सी बात है भूलना चाहेंगे कि सुखदाई पलों को? तो जाहिर सी इसमें बात है कि हम लोग कभी भी दुखदाई पलों को भूल करके फिर अपने ज़िंदगी में मतलब स्टार्टिंग करना चाहिए, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन है, ध्यान से इसको समझिएगा। तो जिंदा है तो कविता में जीवन के किस पक्ष का वर्णन किया गया है? यहाँ लिखा है निराशावादी, आशावादी, प्रेरणावादी और साम्यवादी। यहाँ देखिएगा जिंदगी में कभी भी निराशा के बारे में जिक्र कोई नहीं करेगा, हमेशा एक आस लगा के रहिए कि जिंदगी में हम कुछ तो करेंगे, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आशावादी ऑप्शन आपका सही है, बी ऑप्शन सही है। फिर हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ लिखा है हमारे कहवाम, यानी कि हमारे कावाम आपको किसका इंतजार करता है? तो यहाँ देखिए मंजिलों का इंतजार है, यानी जितने भी काफिले हैं, मोहल्ला जो भी समझिए आप इसको, ठीक है, उसको मंजिलों का इंतजार रहता है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ हम लोग देखेंगे, लिखा है कि तू जिंदा है तो कविता किसके द्वारा रचित है? आपको पता होना चाहिए, पहले ही हम बताए थे, और आप अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जा करके हिंदी का वीडियो आप देख लीजिएगा, उसके बाद से ही आप मल्टीपल चॉइस सही मारने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आपको अगर कविता समझ में आएगा तो आप मतलब चुटकियों में इस मल्टीपल चॉइस को सॉल्व कर देंगे। यानी जो ये कविता है तू जिंदा है तो ये किसके द्वारा रचित है? तो शंकर शैलेंद्र के द्वारा रचित है, ठीक है। अब अगला छह नंबर क्वेश्चन है, देखिए स्वराज का क्या अर्थ होता है? स्वराज नाम में ही छिपा है, यानी खुद का राज, मतलब मेरा खुद स्वयं का राज, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, ठीक है। अगला फिर स्लाइड में हम लोग देखते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन यही है।
थोड़ा सा इसमें, हाँ अब देखिए, तू जिंदा है तो ये जो कविता है, कविता में कैसे जीवन जीने की प्रेरणा मिली है, कैसे अतीत को याद करके, यानी जो आपके साथ पीछे भी बीत चुका है उसको याद करके जीने की बात किया गया है, या फिर हौसला और उत्साहपूर्ण जिंदगी जीने का बात किया गया है। तो यहाँ ऑप्शन यही डायरेक्ट दिख रहा है कि बी होगा, हौसला और उत्साह के साथ अपनी जिंदगी को जीना है, पुरानी चीज़ों को याद नहीं करना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तू अपने सुकर्मों से पृथ्वी किसे पृथ्वी पर उतार लाएगा? अपने कर्मों से किसे पृथ्वी पर उतारने की बात इस कविता में कही है? तो स्वर्ग को। ठीक है, अगला क्वेश्चन नौ नंबर है, सुख दुख दोनों में एक समान रहने वाले आकाश को देखकर डैश पृथ्वी हो जाती है, यानी कि यहाँ पे भरना है पृथ्वी क्या हो जाती है, तो आनंदित हो जाती है। ठीक है, अब देखिए कवि शंकर शैलेंद्र जो लिखे हैं, कौन सा कविता लिखे हैं, तू जिंदा है तो कविता में देशवासियों को क्यों संगठित होने की बात करते हैं, यानी कि क्यों इकट्ठा होने की बात करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि अगर लोग इकट्ठा होंगे तो अपने आज़ादी के लिए, अपने गुलामी को दूर करने के लिए, तो यहाँ पहला है संग्राम के लिए, तो लड़ाई के लिए तो आए ही नहीं है। ठीक है, जुलूस के लिए, यहाँ ऑप्शन सी हो जाएगा, आज़ादी प्राप्त करने के लिए। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग ग्यारह नंबर क्वेश्चन, कैसा जिंद, कैसे व्यक्ति जिंदा में माना जाता है, यानी कैसा व्यक्ति जिंदा माना जाता है, तो जो निराश रहित हो उस व्यक्ति को जिंदा मानते ही नहीं है। असल जिंदगी में जो जिंदा है उसको जिंदा नहीं कहते हैं, यानी जो स्वाभिमानी हो, अपने स्वाभिमान के लिए कुछ भी कर दे, वैसे व्यक्ति को जिंदा मानते हैं। आलसी भी गलत है, ठीक है, घमंडी भी गलत है और निराशा रहित भी गलत है। अब फिर हम लोग अगला देखते हैं सेकंड चैप्टर में, देखिए ये, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इसी से मल्टीपल चॉइस रहेगा, ठीक है, इसीलिए इसको आप लोग मिस मत कीजिएगा। देखिए यहां लिखे हैं हम कि महमूद के पास कितने पैसे थे। आपको पता होना चाहिए कि महमूद के पास दस पैसे, बारह पैसे, तेरह पैसे, तीन पैसे, तो महमूद के पास बाबू बारह पैसे थे, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, सबने कितने कितने पैसे के खिलौने खरीदे? तो आपको पता होना चाहिए कि सबने दो दो पैसे को खिलौने खरीदे, जबकि हामिद को छोड़ करके, ठीक है। यहाँ इस लेसन में इसको जा करके आप डीपली समझ लेंगे, वीडियो प्लेलिस्ट में है, देख लेंगे आप। ईदगाह कहानी का मुख्य विशेषता क्या है? कहानी बाल मनोविज्ञान पर आधारित है या फिर अभाव एवं चुनौती या बच्चे को परिपक्व बनाती है? तो आपका ऑप्शन बी सही होगा। अगर कोई भी बच्चा अगर अभाव में है, यानी उसको किसी चीज़ की कमी है और उसके सामने चुनौतियां हैं, तो इंसान को स्ट्रांग और परिपक्व बनाता है, यानी ऑप्शन आपका बी सही है। अब देखिए चार नंबर आपका, तीन नंबर क्वेश्चन हो गया, चार नंबर देखिए, मेले में हमीद ने क्या खरीदा? तो सबको पता है कि मेले में हमीद ने चिमटा खरीदा था, ठीक है। अमीना कौन थी? ऑप्शन पहला है हमीद की दोस्त, या फिर हमीद की दादी, हमीद की माँ, और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका हमीद की दादी सही, ठीक है। अगला देखते हैं, रहमान के सॉरी रमज़ान के कितने दिन बाद ईद का त्यौहार आता है? ये तो सबको पता होना चाहिए कि कितने दिन, तीस दिन के बाद आता है, ठीक है। अगला हम लोग अब देखते हैं क्वेश्चन, इसी में है क्वेश्चन, थोड़ा सा इसमें ज़्यादा हो गया है मल्टीपल चॉइस, फिर भी आप लोग इसको समझिएगा और आप अगर वीडियो देखे होंगे तो आपको साफ साफ सब कुछ समझ में आएगा। यहाँ देखिए, ईदगाह कहानी आधारित है। अब ये डायरेक्ट जो पूछा है ईदगाह कहानी किस पर आधारित है, तो ये बाल मनोविज्ञान पर आधारित है। नैतिक शिक्षा पर तो है नहीं, आर्थिक शिक्षा पर भी नहीं है। बाल बाल के मन के बारे में बताया गया है कि एक छोटा सा बच्चा किस तरीका से सोचता है और उस सोचने का वजह क्या रहता है। जाहिर सी बात है कि किसी चीज़ की कमी होगी तो बच्चा थोड़ा सा बड़े की तरह सोचना शुरू कर देगा। अगला क्वेश्चन है, अभावग्रस्त जीवन बाल मन को किस तरह सोचने पर मजबूर कर देता है? तो अभी ये बताए हैं आपको, ठीक है। चोर की तरह थोड़े ना सोचेगा, नहीं धूर्त की तरह सोचेगा, यानी धूर्त की तरह नहीं वयस्क की तरह, यानी बड़ों की तरह सोचने पर मजबूर कर देगा। एक एक रुपए का वो हिसाब रखेगा क्योंकि उसको एक एक रुपए मेहनत से कमाता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, नाइन नंबर लिखा है मोहसिन के पास कितने रुपए थे, ठीक है। तो मोहसिन के पास दस, बारह, पंद्रह, तेरह और पंद्रह, तो यहाँ आपको बता दें कि मोहसिन के पास पंद्रह पैसे थे, ठीक है, पैसा होगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से इसको देखिएगा, महमूद ने कौन सा खिलौना खरीदा? यानी कि आपको बता दें कि महमूद जो है आखिर वो कौन सा खिलौना खरीदा है, तो वो यहाँ ऑप्शन दिया है सी, सिपाही खरीदा है, ठीक है। और मोहसिन ने क्या खरीदी, तो मोहसिन ने क्या खरीदा है, तो भिस्ती खरीदी। आपको भिस्ती के बारे में हम बताए थे, वीडियो जाके आप देख लीजिएगा। अगला बारह नंबर क्वेश्चन है, खिलौना किस चीज के बने थे? तो ये बाबू मिट्टी के खिलौने बने थे, पहले मिट्टी के ही खिलौने होते थे, ठीक है। अगला अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह, थोड़ा सा हम लोग जूम कर लें, सॉरी थोड़ा सा स्लाइड इधर उधर हो जा रहा है। अब देखिए, ईदगाह कहानी वंचित बचपन की परिस्थिति पर किस ढंग से टिप्पणी करती है? तो मार्मिक ढंग से, यानी मार्मिक यानी मरहम के रूप में ये बताती है, ठीक है। अब देखिए अगला है, हामिद के पास कितने पैसे थे? तो हामिद के पास तीन पैसे थे, उसके पास तो तीन ही पैसे थे, वो भी उसको बचा के खर्च करना था, कहानी में तो हम यही बताए थे। प्रेमचंद द्वारा ये जो रचित पाठ है ये क्या है, इसका क्या नाम है? प्रेमचंद ही इस पाठ को लिखे हैं, तो अब ये तो पढ़ रहे हैं, ईदगाह हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। हामिद के घर से ईदगाह कितनी दूरी पर था? आप बताइए कि हामिद के घर से ईदगाह आखिर कितनी दूरी पर था? तो आपको हम बताए थे कि तीन कोस दूरी पर था।
अब देखते हैं हम लोग अगला चैप्टर, ये वाला थोड़ी अगला हम लोग सिर्फ मल्टीपल चॉइस अभी देखते हैं। देखिए इसमें है कर्म के प्रति निष्ठा ही व्यक्ति का डैश का निर्धारण करती है, यानी कि कर्म के प्रति अगर आप सच्चे मन से निष्ठा रखते हैं यानी सफलता का निर्धारण करती है, तो भी आप सफल हो पाएंगे। बधाई व्यक्ति को डैश डैश बीच में खाली जगह है का काम करती है, तो बधाएं डराने का काम नहीं करती है, जिंदगी में मुश्किलें तो आएंगी नहीं, उझाल उलझाने का काम करती है, ये हमें निखारती है, हमें और स्ट्रांग बनाती है, ठीक है। कर्मवीर कविता किसके द्वारा रचित है? तो आपको बताए थे हम कि कर्मवीर कविता अयोध्या सिंह उपाध्याय के द्वारा रचित है, यानी ऑप्शन आपका बी सही है। अगला है डैश के द्वारा मनोवंचित लक्ष्य की प्राप्ति होती है, यानी परिश्रम के द्वारा ही, चालाकी के द्वारा किसी लक्ष्य को नहीं प्राप्त कर सकते, नहीं किसी की मदद से, मदद लेने से इंसान मदद का आदी हो जाता है। अब अगला हम लोग देखते हैं, देखिए कर्मवीर की क्या पहचान है? जो कर्म के प्रति निष्ठा रखता हो, सच्ची श्रद्धा और भावना रखता हो, यही होगा आपका ऑप्शन सही। भाग्य पर भरोसा करने वाले को कुछ नहीं मिलता है, ठीक है, ये गलत होगा, इनमें से कोई नहीं होगा, नहीं ये भी गलत होगा, ठीक है। अगला देखते हैं, कर्मवीर जो पाठ है ये क्या है बाबू? कविता है, कहानी है, निबंध है, डायरी है, आखिर क्या है? तो जो कर्मवीर जो कविता, जो कर्मवीर है वह क्या है? कविता है। अब यह है सभ्यता और संस्कृति के रचक, रक्षक और निर्माणकर्ता हैं, कौन होते हैं? तो कर्मवीर होते हैं, यही लोग तो इतिहास रचते हैं। अब देखिए अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> ये तीन लेसन तक कंप्लीट हुआ, अब चार लेसन देखते हैं। बहुत ही मजेदार है कहानी, आपको बताए भी थे बाल गोविंद भगत, इनके बारे में। यहाँ देखिए बाल गोविंद भगत की उम्र कितनी थी? तो बताए थे लगभग साठ वर्ष, ठीक है। बाल गोविंद भगत गले में किस पेड़ की जड़ की माला पहनते थे? तो तुलसी के, थोड़ा सा साधु मिजाज के हैं ये, ठीक है, तो उस हिसाब से तुलसी के, तुलसी एक मतलब पवित्र पेड़ माना जाता है। बाल गोविंद भगत पेशे के क्या थे? तो गृहस्थ थे, ठीक है, खेती करने वाले। देखिए बाल गोविंद भगत किसे अपना साहब मानते थे? तो कबीर को अपना साहब मानते थे, रहीम को भी नहीं, तुलसीदास को भी नहीं, ये सब गलत है। पांच नंबर क्वेश्चन है कि बाल गोविंद भगत के कितने लड़के थे? तो एक ही लड़का था उनका, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आपका छः नंबर क्वेश्चन है, बाल गोविंद भगत अपनी खेती में उत्पादित फसलों को सबसे पहले कहाँ पहुंचाते थे? तो ये आपका ऑप्शन पहला ही हो जाएगा, साहब, यानी कि साहब के दरबार में। ये साहब किसको बोलते थे? कबीर को बोलते थे, ठीक है। अब देखिए अगला हम लोग क्वेश्चन सात नंबर देखते हैं। इसमें सात नंबर क्वेश्चन है, साहब का दरबार घर से कितना दूर पर था? आप बताइए आखिर साहब का जो दरबार है वो घर से कितना दूरी पर था? तो चार कोस की दूरी पर था, ठीक है। बाल गोविंद भगत हर साल तीस कोस पैदल कहाँ चल कर जाते थे बाबू? तो ये हो जाएगा आपका गंगा स्नान करने जाते थे, ठीक है। बाल गोविंद भगत जो थे, ठीक है, इनकी पतोहू का स्वभाव कैसा था? सुशील था कि झगड़ेलू थी कि तुनुक मिजाज थी, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे पहला, सॉरी यहाँ डी लिखा गया है लेकिन ये सुशील ही ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बाल गोविंद भगत किसे अपना आदर्श मानते थे? तो जाहिर सी बात है कि वो किसको मानते थे? कबीर को मानते थे, ठीक है। बेटे के मरने के बाद बाल गोविंद भगत क्या करने लगे? यहाँ देखिएगा, थोड़ा समझिएगा, बेटे के मरने के बाद वो क्या कर रहे थे? तो गाना गा रहे थे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शन इधर उधर हो गया है, ठीक है। अगर ऑप्शन में आपको गाना गाते हुए अगर आपको दिख जाए तो वहां मार लीजिएगा। यहाँ पे हम लिख रहे हैं कि हंस रहे थे यानी मस्ती कर रहे थे, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं बारह नंबर, बाल गोविंद भगत का बेटा कैसा था आपको पता है? तो सुस्त था कि ईमानदार था कि चालाक था कि बुद्धिमान था? तो बाल गोविंद भगत का बेटा कुछ सुस्त टाइप का था, थोड़ा सा मंद बुद्धि जो होता है सुस्त, तो सुस्त हो जाएगा आपका ऑप्शन सही। अब देखते हैं अगले लेयर में क्या है क्वेश्चन, तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बाल गोविंद भगत रेखा चित्र जो यह है किसके द्वारा रचित है? ये जो बाल गोविंद भगत है ये किसके द्वारा रचित है? तो बताए थे कि बालक, कुछ ट्रिक भी बताए थे, ठीक है, यानी कि राम वृक्ष बेनीपुरी इनके द्वारा ये रचित है। याद रखिएगा बाल गोविंद भगत राम वृक्ष बेनीपुरी द्वारा रचित है, ठीक है। है अगला क्वेश्चन कि बाल गोविंद भगत किस विद्या की रचना है, ठीक है, तो बताए थे ऊपर ही क्वेश्चन में भी लिखा है, वैसे रेखा चित्र है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बेटे के मरने के बाद रोते हुए पतोहू को बाल गोविंद भगत ने, बाल गोविंद भगत क्या कहते हैं? रोने को और कहते हैं कि भाग जाने को कहते हैं कि उत्सव मनाने को कहते हैं? तो देखिए यहाँ बाल गोविंद भगत बोले हैं कि रोने से क्या फायदा है, आखिर मरने वाला मर गया और चला गया इस दुनिया से, ठीक है, यानी आत्मा कहाँ चला गया, परमात्मा के पास चला गया, तो उत्सव मनाओ ना, यहाँ उत्सव मनाने का बात कह रहे हैं, ठीक है। बाल गोविंद भगत को मुखाग्नि किसने दी? हिंदू धर्म में होता है कि जो आग दिया जाता है तो मतलब वहाँ चिता पर सजाने के बाद से वहाँ मुख अग्नि कोई देता है नहीं, मुंह में आग को सटाया जाता है, तो ये कौन दिया है? तो उनकी पतोहू ही दी है, ठीक है, यानी पतोह ही दी है। बाल गोविंद भगत कबीर को साहब क्यों मानते थे? तो यहाँ देखिए बचपन के दोस्त थे, उनके पड़ोसी थे, उनके गुरु थे या कबीर के आदर्शों पर चलते थे। तो ऑप्शन आपका डी होगा सही, उनके आदर्शों पर चलते थे, उनको अपना आइडियल मानते थे, ठीक है। अब देखिए अगला हम लोग पांच लेसन देखते हैं। यहाँ पे ये भी बहुत मज़ेदार है, हुंडरू का जलप्रपात, देखिए ध्यान से।
हुंडरू का जलप्रपात में किस संस्कृति का वर्णन किया गया है? पहला ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ जाहिर सी बात है ये जंगलों का है, तो यहाँ पे आदिवासी संस्कृति का वर्णन किया गया है। हुंडरू का जलप्रपात किस राज्य में है? झारखंड में है, आपसे बताए थे। डैश डैश दिया है नहीं, छोड़ दिया है, स्वर्ग का टुकड़ा है, तो छोटा नागपुर में है ये। छोटा नागपुर जो जिला है उसमें है, उस जिला में स्वर्ग का टुकड़ा छोटा नागपुर को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि हुंडरू का जलप्रपात पाठ के लेखक हैं, तो जो हुंडरू के जलप्रपात पाठ के लेखक हैं वो हैं कामता प्रसाद सिंह काम, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है कि हुंडरू का जलप्रपात पाठ की विद्या है, तो यहाँ पे यात्रा वृत्तांत होगा, यात्रा छूट गया है, सिर्फ वृत्तांत, क्योंकि यहाँ आपको बताए थे कि हुंडरू कहा जाता है कि कभी जाइए झारखंड तो हुंडरू घूमिए, यानी यात्रा करने जाइएगा तभी तो घूमिएगा, यानी यात्रा वृत्तांत यहाँ पे होगा, ठीक है। छह नंबर क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी के उद्गम स्थान से कितना दूर हुंडरू है? आपको बताए थे कि स्वर्ण रेखा से ये लगभग कितना दूर है, तो 50 मील दूर है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। यहाँ देखिए, इसको थोड़ा सा हम इधर कर दें। अगला क्वेश्चन है, रांची से हुंडरू कितना दूरी पर है? तो रांची से हुंडरू पूरा का पूरा 27 मील दूर है। हुंडरू की झरने की ऊंचाई कितनी है? तो 243, ठीक है, 243 फुट लंबा मतलब इसका ऊंचाई है। अब देखिए, हुंडरू का पानी निरंतर संघर्ष के साथ चट्टानों पर गिरता हुआ कैसा रंग उत्पन्न करता था? तो जाहिर सी बात है, आप थोड़ा सा सोचिए कि जब पानी गिरता है तो लगता है सात रंग की तरह दिखने लगता है, यानी कि इंद्रधनुषी रंग सात रंग का होता है, तो ये हो जाएगा इंद्रधनुषी रंग। अगला क्वेश्चन है, हुंडरू का झरना किस जिले में है? तो बताए थे आपसे छोटा नागपुर में है। पुरुलिया रोड से हुंडरू का, हुंडरू की दूरी कितनी है? तो पुरुलिया रोड से हुंडरू की दूरी तेरह मील होगा, यहाँ पे सॉरी मई लिखा गया है, ठीक है, यहाँ पे तेरह मील होगा, ठीक है। आपको हम जो भी डाउट है इसमें हम बता दे रहे हैं, ठीक है। हुंडरू जलप्रपात जो है, हुंडरू का जलप्रपात के पास किसने बंगला बनवाया था? प्रधानमंत्री ने कि मुख्यमंत्री, मुखिया ने कि मुख्यमंत्री ने? तो ये तीनों में से कोई नहीं बना, तो यहाँ के जिला वार्ड, जिला बोर्ड ने बनाया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर का दृश्य कैसा है? तो ऊपर ही हम लोग पढ़े हैं कि स्वर्ग का टुकड़ा है, ठीक है, तो ये समझ में आया होगा। फिर हम लोग देखते हैं लेसन सिक्स, बिहारी के दोहे। ये भी बहुत मज़ेदार है। बिहारी के दोहे आपसे बताए थे कि ये कैसे कवि हैं, ठीक है, यानी कि ये हैं आपके, थोड़ा सा एक मिनट वेट, हाँ यहाँ देखिए, बिहारी जो हैं, बिहारी किस काल के कवि हैं? तो रीति काल के कवि हैं। किस काल के कवि हैं? रीति काल के कवि हैं, ठीक है। यहाँ पे अगला है कि किसके जगह, किसके जगह सागर में, यानी गागर में सागर जैसा है, यानी कि किसका बात गागर में सागर जैसा है, यहाँ पे ये होगा। तो यहाँ बताए थे बिहारी के, बिहारी एक छोटा सा बात बोलते हैं और उसमें लगता है कि कितना बड़ा अर्थ उसका निकल जाएगा, ठीक है। नाम से बड़ा क्या है, आपको पता होना चाहिए कि नाम से बड़ा गुण होता है और गुण नहीं। आप कितना नाम कर लिए, आपके गुण के आधार पर भी आप फेमस होंगे, ठीक है। अब देखिए अगला चार नंबर क्वेश्चन है, मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोई, इस पंक्ति किस कविता से लिया गया है? तो वो बिहारी के दोहे से लिया गया है। यहाँ देखिए, नरक की और नल नीर की गति समान क्यों है? क्योंकि ऑप्शन पहला है कि नल नर दोनों भाई हैं, आदमी और जल दोनों मित्र हैं, ठीक है। और यहाँ लिखा है कि दोनों ही नीचे से ऊपर उठते हैं, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा सी सही। दोनों ही कहाँ से उठते हैं? नीचे से उठते हैं, यानी कि नीचे से उठ करके मेहनत करके तब अपने ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए छः नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य डैश के पालन से श्रेष्ठ बनता है। हमेशा आप नम्रता का पालन कीजिएगा, नम्र रहिएगा, ज़्यादा उदंड का काम आप नहीं कीजिएगा, विवेकहीन नहीं आप बनिएगा, हमेशा नम्र, किसी भी व्यक्ति को प्यार से बात कीजिएगा तो आप श्रेष्ठ बनेंगे। ऑप्शन आपका ए सही है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग सात नंबर क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है, देखिए, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए किस कविता की पंक्ति है, ठीक है। तो ये बिहारी के दोहे की है। सच्चा व्यक्ति कौन है? आठ नंबर क्वेश्चन है कि सच्चा व्यक्ति आखिरकार कौन है? तो जिनके मन में खोट हो, जो स्वार्थी हो, जो झूठा हो, या फिर जिसका हृदय पवित्र हो। तो जिसका हृदय पवित्र है, ठीक है, वो कोई भी बात कभी भी झूठ नहीं बोलता है, मन साफ है, वो क्या है, वही सच्चा व्यक्ति है। बिहारी सबसे अधिक किस रूप में प्रतिष्ठित है? तो आपको बताया था कि ये प्रेम के रूप में सबसे ज़्यादा इनको लोग जानते थे, ठीक है। अगला देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, सेवन लेसन का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग देख लें। अब देखिए, सिरचन को घी के, घी डांडी के साथ क्या पसंद था? तो चूड़ा पसंद था, ठीक है। सिरचन ने किसे बेपानी कर दिया, यानी कि बताया था ना, इंसल्ट किए थे सिरचन कौन, तो पंचानंद चौधरी के छोटे बेटे को इन्होंने बहुत बड़ा इंसल्ट किया, खाने में कमी कर दिए होंगे, बताए थे कहानी में, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं, अगला है सिरचन को किस कार्य के लिए बुलाया जाता था? खेती के लिए या फिर चीक बनाने के लिए कि धान काटने के लिए, कि इनमें से कोई नहीं? तो ये हो जाएगा चीक बनाने के लिए, ठीक है। मानू कौन थी? लेखक की बहन थी कि सिरचन की बेटी थी कि लेखक के रिश्तेदार थी? तो मानू जो थी ये सही ऑप्शन लेखक की बहन थी। पांच नंबर देखिए, लोग सिरचन को बेकार ही नहीं डैश समझते थे, यानी बेगार समझते थे, आपको हम बताए थे बेगार समझते थे, ठीक है। अब देखिए छह नंबर है, ठेस जो ये शीर्षक कहानी के मुख्य पात्र यानी सबसे इसमें मेन आदमी कौन है, किसके बारे में सबसे ज्यादा जिक्र किया गया है, तो सिरचन के बारे में जिक्र किया गया है। अगला है देखिए, ठेस कहानी में डैश की लोक संस्कृति का वर्णन किया गया है, तो मिथिलांचल की संस्कृति का वर्णन इसमें किया गया है, ठीक है। आठ नंबर है कि ठेस कहानी के लेखक कौन है, तो यहाँ आपको बता दें कि ठेस कहानी के लेखक फणीश्वर नाथ रेणु होगा, ठीक है, रेणु लिखा गया है, रेणु होगा, ठीक है, ये है। तो ये समझ में आ रहा होगा और आप इसको याद कर रहे होंगे, ठीक है, इसको नोट करते चलिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं नौ नंबर, सिरचन ने चाची से क्या देने को कहा, यानी कि गमकौआ जर्दा की गमकौआ तेल की गमकौआ पान, तो यहाँ पे देखिए गमकौआ जर्दा बोला है, ठीक है। सिरचन बोला है चाची से थोड़ा सा जर्दा वाला पान, सॉरी जर्दा थोड़ा सा हमको दो। सिरचन को पान का बीड़ा किसने दिया, फिर दोबारा उसने पान का बीड़ा किसने दिया, तो मानू दीदी ने दिया, ठीक है। ठेस पाठ की विद्या है, आखिर जो ये ठेस है ये किस प्रकार की विद्या है, तो ये कहानी जैसा लग रहा है ना, तो ये कहानी है, ठीक है। अगला है ठेस कहानी मन की विशेषताओं का वर्णन डैश, मन की विशेषताओं का डैश वर्णन करती है, क्या करती है, तो मार्मिक रूप से ये वर्णन करती है इस कहानी में, ठीक है। माँ की दुलारी कौन थी इस कहानी में, तो मझली भाभी थी, ठीक है, चाची नहीं थी, ये भी नहीं होगा मानो, सिरचन भी नहीं, यहाँ मझली भाभी थी, ठीक है। अब यहाँ अगला हम लोग देखते हैं, सिरचन काम के बाद मजदूरी में क्या लेता था, ढेर सारा धन की अच्छा भोजन की सोने का प्लेट की अनाज, कौन होगा, तो यहाँ पे अच्छा भोजन लेता था, काम में वो कुछ नहीं लेता था, उसको बस अच्छा खाना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा कंप्लीट हुआ।
तो देखा ना आपने क्वेश्चन कितना मजेदार था। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया तो क्या अपने पास ही सिर्फ रखिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि वो भी एग्जाम के लिए अच्छा से तैयारी अपने आप को प्रिपेयर कर सके। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।